नमस्ते साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है अभी चल रहा है सीज़न बारिश का। जी नहीं, बारिश का तो चल रहा है, साथ साथ एडमिशन का भी सीज़न चल रहा है। और यहाँ पे बहुत सारी यूनिवर्सिटी में टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आ रहा है। कई सारी यूनिवर्सिटी का एडमिशन प्रोसीजर पूरा हो चुका है, कहीं अभी नोटिफिकेशन आया है, तो ये सिलसिला चल रहा है। अभी एडमिशन का एक सीज़न चल रहा है। तो यहीं पे इसी में हम लोग आज जानेंगे कि कौन सा यूनिवर्सिटीज़ है जहाँ पे B S W, M S W and P H D के लिए अभी भी एडमिशन ओपन है। और इसका लास्ट डेट भी मैं बताऊंगी। कई सारी यूनिवर्सिटी के बारे में बात करूंगी, लगभग तीन चार यूनिवर्सिटी के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना किसी देर का एक एक करके सारे को डिटेल में आपको मैं बताती हूँ। पहली जो नोटिफिकेशन है वो आई है गुजरात केंद्रीय विश्वविद्यालय यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान से। और यहाँ पे एडमिशन ओपन है। Admission for the session 2021-22 के लिए यहाँ एडमिशन ओपन है। यहाँ पे आपको फॉर्म भरना है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे दिए गए हैं, like the PhD program offered by the different schools centre for the academic year 2021-22 and the other relevant details regarding the eligibility, intake, reservation of seat etc is available on the university website www.cug.ac.in पे भी आप जाके you can search and you can check each and every details. यहाँ पे एक एडमिशन को लेके ईमेल एड्रेस भी दिया गया है, admission at the rate C U G dot A C dot in पे जाके you can feel free to contact on this email address and ask your query about the admission 2021। तो दोस्तों यहाँ पे जो PhD का नोटिफिकेशन है उसको हम लोग क्लिक करते हैं और डिटेल में देखते हैं। This is the admission for PhD courses. Instruction are given for the submission of online application form. यहाँ पे कई सारे इंस्ट्रक्शन दिए हैं, वो आपको ध्यान से पढ़े। एलिजिबिलिटी दिया गया दिया गया है कि candidate who have qualified UGC NET including JRF, UGC CSIR NET including JRF, SLET, GATE, teacher fellowship holders और have passed MPhil program as per regulation 2009 और regulation 2016 can only apply for the PhD courses. साथ ही उनके पास होना चाहिए have 55% marks in aggregate और इक्विवेलेंट और B grade in UGC 7 point scale as per UGC regulation 2016, यानी कि मास्टर्स में आपको 55% मार्क्स होना चाहिए। साथ ही कई सारे आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जो कि आपको बहुत ही केयरफुली पढ़ना है बिफोर अप्लाइंग। तो चलिए थोड़ा शेड्यूल पे एक नज़र डाल लें। Schedule for PhD admission process is online application are invited from twenty fifth August to twenty fifth September, यानी कि आज से पाँच दिन आपके पास वक्त बचा है इसको अप्लाई करने के लिए। Five days you have left to apply for the PhD courses in Central University of Gujarat. यहाँ पे आपका एक एक रिसर्च एप्टीट्यूड टेस्ट होगा जो कि कैंपस में ही होगा, गांधीनगर में होगा। और जो डेट ऑफ टेस्ट और इंटरव्यू अभी नहीं बताया गया है।
साथ ही यहाँ पे एक घंटे का आपका रिसर्च एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, जिसमें से एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो पचास मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, जिसमें से पच्चीस marks short answer type question के लिए एम सी क्यू के लिए रहेगा और जो पचास मार्क्स रखा गया है वो आपको इंटरव्यू के लिए रखा गया है। तो एम सी के लिए पच्चीस मार्क्स, एम सी क्यू के लिए पच्चीस मार्क्स, पच्चीस मार्क्स शॉर्ट आंसर क्वेश्चन के लिए और पचास मार्क्स इंटरव्यू प्रपोजल के लिए। तो इस तरह से हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन है कुछ इस तरह से किया गया है। जो Admission के लिए application फ़ी है for general OBC and NCL and EWS category is one thousand, for ST SC and transgender is five thousand, for person with disability it is not applicable, they are exempted from the applying application fee for the PhD entrance test. तो ये हुई बात, इंपॉर्टेंट बात, आपको लास्ट डेट बता चुकी हूँ, पच्चीस सितंबर है, आज से पाँच दिन बचा है। आप यहाँ पे कई सारे इंस्ट्रक्शन हैं जो कि दिया गया है, वो आप ज़रूर ध्यान से पढ़ें एक एक करके, और जब भी आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उसको फॉर्म को डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट अपने साथ हमेशा रखें फॉर द फ्यूचर यूज़। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हैं, आप सबको ध्यान से पढ़ें बिफोर द अप्लाइंग। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको फटाफट इसे सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सोशल वर्क से जुड़ा हुआ बहुत सारी जानकारियाँ टाइम टू टाइम आप सभी को मिलती रहती हैं। तो ये हुई बात सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात की। यहाँ पे लिंक दिया गया है, ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक आपको लिंक मिल जाएगा जिसमें आपको PhD प्रोग्राम सीट मैट्रिक्स भी चेक करते हैं। इस तरह से सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे सीट दिया गया है, किस कैटेगरी के लिए कितना सीट है, तो आप वो भी चेक कर ले। दोस्तों यहाँ पे PhD इन सोशल मैनेजमेंट करके चलता है फॉर सोशल वर्कर्स, तो आप देख सकते हैं, या फिर अदर कोई है आपको किसी को सजेस्ट कर सकते हैं तो उसको बता सकते हैं। तो दोस्तों ये इसका U G C, C U G dot A C यानी कि central university of Gujarat dot A C dot in का ये साइट है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। साथ ही अगर कई तरह के डिटेल जैसे फ़ी स्ट्रक्चर आप देखना चाहें या फिर स्कूल सेंटर या स्टडी ऑफ प्रोग्राम के बारे में डिटेल में देखना चाहें, एकेडमिक कैलेंडर हो या फिर PhD Admission नोटिफिकेशन हो, सीट मैट्रिक्स हो या फैकल्टी का स्पेशलाइजेशन, तो वो सब आप चेक कर सकेंगे इस लिंक से। मैं आपका, आपको ये लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। चलिए अब दूसरे यूनिवर्सिटी के बारे में चलते हैं। दूसरी नो, नोटिफिकेशन जो PhD Admission के लिए आई है वो महाराजा सयाजी राव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा से आई है। तो बड़ौदा से आई है, ये बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे सोशल वर्क की अच्छी पढ़ाई होती है। दोस्तों यहाँ पे कई सारे जो स्टेप्स दिए गए आप देख सकते हैं। फर्स्ट स्टेप में आपको application फ़ी जो एग्जामिनेशन फ़ी है उसको पेमेंट करना है। सेकेंड स्टेप में आप रजिस्टर कर सकते हैं online for the E PET examination. तो जो ई पेट एग्जामिनेशन होगा वो चौबीस अक्टूबर को एग्ज़ाम होगा। जो फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है वो तीस सितंबर है। तो तीस सितंबर आपके पास दस दिन का वक्त है, उससे पहले आप इसको खुद अप्लाई कर ले। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है, candidate can appear in online E PET 2020 from their own place और होम। दोस्तों ये अच्छी बात है कि आप, आप इस एग्ज़ाम में अपने प्लेस से, घर से इसमें अपेयर हो सकते हैं। There are lot of, uh, things are given for the instruction for applying application form. You can go through each and every details before the applying. So don't wait for the last date, apply it now. So चलिए देखते हैं इसके बारे में डिटेल जानते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा, क्वालिफाइंग एंट्रेंस टेस्ट होगा, जिसका वेटेज 50% रखा गया है और सिलेबस जो है इस एग्ज़ाम का उसमें 50% रिसर्च मेथडोलॉजी से आएगा और 50% स्पेसिफिक जो सब्जेक्ट होगा उससे क्वेश्चंस आएंगे। देन आफ्टर आपका जब एग्ज़ाम हो जाएगा आप इसमें क्वालिफाई कर जाएंगे। देन आफ्टर आपका एक इंटरव्यू होगा, वाइवा वॉइस होगा, जिसमें आपको रिसर्च प्रपोजल पे जो कि डिपार्टमेंट रिसर्च कमेटी होगा उसके सामने आपको डिफेंड करना होगा। तो these are the basic information. Now we will look after the eligibility. Candidate have master degree in any discipline with 55% aggregate marks. आपको मास्टर डिग्री होना चाहिए 55% मार्क्स के साथ। साथ ही आप इस तरह के यहाँ पे और और करके दिया गया, आप इस समय से कुछ भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपके पास, अ, 5 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, 4 year integrated master degree program है, अ, 4 year integrated master degree program है या फिर 5 ईयर, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चलिए इसके साथ ही आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास जो एज लिमिट दिया गया है वो 55 ईयर यानी कि 55 ईयर्स एज लिमिट दिया गया है for the admission to executive PhD program. दोस्तों यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे सिर्फ PhD प्रोग्राम नहीं दिया गया है, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव PhD प्रोग्राम दिया है। फॉर दिस आपको एक बेसिक जो रिक्वायरमेंट होता है उसके साथ साथ minimum 5 year of managerial entrepreneurial professional experience at the time of admission after post graduation, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन के पास कम से कम आपके पास 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए at the time of admission, then only you are eligible for the executive PhD program. तो ये एक यूनिक बात थी यहाँ की। कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू, दोस्तों आपको ये सब कंडीशन के बावजूद भी जो ई पेट होगा उसमें 50% मार्क्स के साथ आपको क्वालिफाई करना होगा। यहाँ पे कुछ अदर क्राइटेरिया दिया गया है कैसे स्टूडेंट इस एग्ज़ाम से एग्ज़ाम को मतलब कि ई पेट में उन्हें अपेयर नहीं होना होगा, दे आर एग्जेम्प्टेड। तो एग्जेम्प्टेड के लिए यानी कि, अ, उसमें उनको अपेयर होने की ज़रूरत नहीं है, वो डायरेक्ट वाइवा के लिए बैठ सकते हैं। तो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने C U G C, C S I NET, SET, GATE, G PAT, D B T, I C M R, J R F as well as M Phil degree holders are exempted from appearing in the executive PhD entrance test. तो जो भी कैंडिडेट जो ये सब क्वालिफाइड है UGC-NET वगैरह, वो एग्जेम्प्टेड है इसके ई पेट एग्जामिनेशन के अपेयर होने के लिए। तो यहाँ पे कुछ डिटेल्स दिए गए हैं।
आई I hope आपको ईच एंड एवरी डिटेल समझ में आया होगा। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, वहाँ से जाके आप डिटेल में समझ सकते हैं कि क्या पेपर, पेपर में क्या किस तरह का क्वेश्चन आएगा। यहाँ तक कि आप सिलेबस भी डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी पीटेट का जो फ़ी है, फ़ी की बात करूँ तो यहाँ दो हज़ार fee, two thousand fee application fee लग रहा है, जो कि सबको लगेगा, एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के लिए भी, मतलब जो भी इसके लिए अप्लाई करेंगे। तो ये हुई बात। यहाँ पे सिलेबस दिया गया, देखिए रिसर्च एप्टीट्यूड से क्या कुछ पूछा जाएगा, रीजनिंग से क्या कुछ पूछा जाएगा, यहाँ पे सिलेबस दिया गया, आप देख सकते हैं। You can reach syllabus for दोनों पेपर के लिए यहाँ पे सिलेबस दिया गया है, फर्स्ट पेपर सेकेंड पेपर दोनों के लिए। और यहाँ पे दिया गया है आपको सब्जेक्ट वाइज सिलेबस, तो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको इसमें जो सोशल वर्क है ना, वहाँ पे यहाँ पे थर्टी नंबर पे है, थर्टी या थर्टी टू नंबर पे, एक सेकेंड मैं इसे स्क्रॉल करके आपको बता रही हूँ। हाँ, थर्टी टू पे यहाँ सोशल वर्क का फैकल्टी के बारे में, सिलेबस के बारे में दिया गया, तो आप देख सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों एक बार आपको गुजरात वाली यूनिवर्सिटी का नोटिफिकेशन दिखा देती हूँ, आप ध्यान से देख लीजिए, आपको फ़ायदा करेगा। आप इस तरह से ऑनलाइन जाके सर्च कर सकते हैं। ये रहा इसका पेट का, यानी कि PhD एंट्रेंस टेस्ट का जो कोड है सोशल वर्क थर्टी टू, इसका यहाँ पे सिलेबस दिया गया, आप देख सकते हैं। इसका सिलेबस काफ़ी कुछ मैच करता है UGC-NET के सिलेबस से। आप देख सकते हैं किस तरह से यूनिट वाइज यहाँ पे सिलेबस दिया गया। You can download and look after this syllabus if you are applying for the this entrance examination. But आप UGC-NET qualify हैं तो आपको एंट्रेंस देने की ज़रूरत नहीं है, you are exempted from that category. जो थर्ड नोटिफिकेशन है वो आया है Indore school of social work से, और यहाँ पे BSW और MSW दोनों ही कोर्सेज के लिए BSW का जो फ़ी है वो बीस हज़ार पर ईयर है और MSW का फ़ी तीस हज़ार पर ईयर है। यहाँ पे दोनों ही कोर्सेज के लिए डायरेक्ट admission शुरू हो चुका है। दोस्तों आप यहाँ डायरेक्ट admission हो रहा है, क्या प्रोसीजर है वो डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नंबर दिया गया है, ट्रिप एट एट तीन नंबर दिया गया है एक्चुअली। इन तीनों से किसी नंबर पे जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। दोस्तों मुझे ये पेज फेसबुक पे मिला था तो मैं वहीं का लिंक दे दूंगी। इसके साथ एलाइड कई सारे, अ, लिंक हैं, आप उन सबको ओपन करें, वेरीफाई करें, देन आफ्टर आप अप्लाई करें। तो ये हो गई Indore, Indore school of social work की बात, जहाँ पे MSW BSW के लिए admission ओपन है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। दोस्तों सेंट्रल यूनिवर्सिटी गुजरात में आया है, साथ ही आपको एक और स्टेट यूनिवर्सिटी में आया है और Indore school of social work में तीनों में admission अभी ओपन है। जो गुजरात में है वो पच्चीस तक है और सॉरी गुजरात में जो तीस तक है और पच्चीस तक, इस तरह से मैंने डेट अभी बताया था, मैं अभी भूल गई हूँ, आप देख लीजिएगा और डेट ज़रूर देख के अप्लाई कर, कर कीजिएगा और सारा जितना भी डिटेल्स है उसको ज़रूर एक बार वेरीफाई कीजिए, अपना एलिजिबिलिटी चेक कीजिए, देन आफ्टर आपको अप्लाई करना है। Thank you guys.